दिल्ली के अंदर इतनी तबाही मिचाने वाले चुराची के दंगे होने से बच गए और उसका सलूट मैं दिल्ली पुलिस को देता हूँ जो मिशन है अतंकवादियों का, जो मिशन है पाकिस्तान का, जो मिशन है आईएसाई का, जो मिशन है पन्नु का हम मिशन पूरा नहीं होने देंगे सिख कौम इसलिए नहीं सजाई गई कि किरपाने नकाल के बे अंदो बे अथों पे चला दो और को हम बड़े बहादने जब ननकाना साब के अंदर गरंथी साब की बेटी को अगवा किया गया जब ननकाना साब के अंदर वहां का एक काफिर मुसल्मान जिसने कहा यहां मस्षिद बना देंगे उस वक्त यह कहा थे और नरिंदर मोदी जी ने मौत का कफन बांक के अभी अभी रस्ता खोला करतारपूर साब्त का एक तरफ सर्जीकल उप्रेशन ना ना सर्जीकल उप्रेशन जंक की त्यारी पाकिस्तान पे हमला किया वो कर सकता है पर नरिंदर मोदी जी ने किया कुछ भी हो जाए सिक हमारा भाई है हमारे देश का एक अतूट अंग है करतारपूर साब का रस्ता खोलेगा खोला तो खोला काबूल के अंदर धार्मिक गुर्दवारा इतिहासे अतंकवादी आए गुरु गुरन साब सामने पाथ हो रहा है आके थर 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 गोलियां चला करके दिली नेजे चलाना जानते हैं इनको पूछने वाला कोई नी दिली ट्रक्टर चलाना जानते बसों में अगर आप में हिम्मत थी पुलेन पकड़ते आतम गाती बनके जाते ठीक ना जाते पाकस्तान में विजा लेके जाते और रुक जाते छुप जाते वो काफर को मार के आते जिसने बेटी को अगवा किया था बबर शेर दिली में बन गए ननकाना सा में तो ऐसे हो गए मेरी कोई वीडियो देख लिए मैंने किसान के खलाफ को बोला हूँ मैं तो अब निकला हूँ मेदाने जंग में जब मेरे तरंगे जंडे का आप मान हुआ बई ये अजादी का तरंगा जंडा है अब भी लड़ेंगे हिंदोस्तान नहीं है भारती है भी हम खालस्तान ना बना था ना बनेगा ना बनने देंगे अगर सिखों पे हिंदोस्तान को विश्वाष ना होता तो उनको जिम्यदारी देते जिन्होंने सरजी कल उपरेशन करके इस सिखों की पगड़ी महराज की पगड़ी को उचा किया यह है सरदार पहली बार हुआ ऐसा कि बाला कोट में गुश करके पंदरा मिंट के अंदर ठोक करके वापस आगे पांसो के करीब अतंकवादी देखो यह जो पगड़ी पे दाग लगा है ना यह मिटेगा नहीं हर दाग मिट जाएगा इस पगड़ी को माफ नहीं करेगा सचा हिंदोस्तानी नहीं करेगा जो मुझे व्यक्ति जा बच्चा नहीं जानता वो तो मुझे इसी निगा से देखेगा ना यह वो सरदार जी हैं जिन्होंने अजादी के तरंगे जंडे का अपमान किया था और जो जितने भी सिख समाज के लोग हैं जो बाहर भी बैटे होंगे उनका सिर्थ तो कहीं न कहीं जुकाई होगा दिल्ली के अंदर इतनी तबाही मचाने वाले चुराच्ची के दंगे होने से बच गए और उसका सलूट मैं दिल्ली पुलिस को देता हूँ जिन्होंने जो दिल्ली पुलिस है जनाब पूरे हिंदोस्तान की दिल्ली पुलिस यहां कोई छबी ग्यारा हो यहां पार्लीमेंट अटैक हो वाक्या करके चला गया दस दिन के अंदर अंदर वापस किसी भी तरीके से वो दिल्ली पुलिस मार खाती रही इस पकड़ी से मार खाती रही न और दिल्ली पुलिस ने क्या किया इस पकड़ी को सलूट करते रहे किना मारो कितना मारते हैं हम आप एक गोली निचलाएंगे जो मिशन है अतंकवादियों का जो मिशन है पाकिस्तान का जो मिशन है ISI का जो मिशन है पन्नू का हम मिशन पूरा नहीं होने देंगे हम अपने सिर कटवा लेंगे और किसी सरदार के ओपर गोली नहीं चलेगी क्योंकि ये बीच में लोग पाकिस्तान पे एक मिशन को पूरा करने आए कि 84 के दंगे हूँ मिशन पूरा नहीं करने दिया दिल्ली पुलिस को पता चल गया दिमाग से काम लिया अगर हाथ में बंदूक है तो पुलिस को ये भी सिखाया जाता है फोर्स को कि हाथ में बंदूक है तो दिमाग से भी काम लीना है मैं उसको सलूट देता हूँ अगर उसके बाद दिल्ली ग पंजाब में नहीं हैं शिक पूरे हिंदुस्तान के कोने कोने में हैं और शिक समाज किसी पुलिटिकल पार्टी का नहीं है और चुराची के दंगे इनी गलतियों से हुए थे कि पंजाब से जब बेगुना लोगों को कतले आम किया था 19,000 इंदूओं को बसों से ट्रेनों से निकाल निकाल के आपने मार दिया था उनके हाथ में को हत्यार नहीं था और जिस तरीके से 60,000 बेगुनाहों का कतले आम हुआ और उसके बाद दिल्ली के अंदर चुराची के दंगे हुए उसको तो कोई इंसाफ दिलवाई नहीं पाया उस वक कहा थी गुर्दवारा परब पैसे निकाल करके केस लड़ा और जो भी सदा मिली और नरिंदर मोदी जी ने को कमेटी का गठन किया जहां तो उस वक्से काम करते हम तो खड़े होगे देश विरोधियों के साथ देश की आजादी के तरंगे जंडे का अपमान करने वाले मेरे से एक सवाल है मुझे सबसे बड़ी बात है कि दिल्ली पुलिस है सरदारों की पगड़ी की रक्षा करते हुए अपने उपर हमले जहलती रही और तो सरदारों ने जो निकाल के किरपान है और तलवार है और फ़र्चे लेकर के उन पर हमला कर दिया अगर यही हमला करना था तो जिस समय पाकिस्तान में जब सिख की बेटियों को जब जबरदस्ती उनका धर्म परिवर्थनों साधी करते तो उस समय ना तो यहां की गुर जो कमेटिये वो निकल के आती है नहीं ये वहाँ पर जा करके हमला करते हैं मच्छित बना देंगे उस वक्त ये कहां थे नंकाना साथ जिसको हिंदु भी माने मुसल्मान भी माने सिख्वी माने अभी उनका दिन गया गुरु नानक देव जी महराज का और नेरंदर मोदी जी ने मौत का कफन बांक के अभी अभी रस्ता खोला करतारपुर साप्त का एक हमारा भाई है हमारे देश का एक एक अतूट अंग है करतारपुर साप का रस्ता खुलेगा खुला तो खुला ठीक अतंकवादी खतरनाक जिसने मेरे पे भी ब्लास्ट किया ची मिनिस्टर बेंसिंग के और किये वो भी छोड़ डाले क्यों चलो सिक्स हमाज को नरंदर मोद ले मोति के ओपर उमीद कर सकते क्या अतंकवादी ओंक छोड़ देगा के तना हमारा खुन का रिश्ता है हमारा नाम मास का अतंकवादी भी छोड़ दा ले करतारपुर साब भी खोल दिया और काबुल के अंदर धार्मिक गुर्दवारा इतिहासे अतंकवादी आये गुरु गुरन साब सामने पाथ हो रहा है आके थर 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 गोलियां चला करके किसी का सोहाग उजार दिया बच्चे माँ के सामने तड़ परें पत्नी के सामने पती तड़ प्रा ऑए है खून की नदियां बय गई कोई पूछने वाला नी वहां खालस्तानी कहा थे यह दिली करपान जलाना जानते हैं क्योकि इनको पूछने वाला कोई नी दिली ट्रक्ट जानते बसों में क्या फीम कहाई ठी ट्रक्टर मारें आपका अगर आपने हिम्मत थी प्लेन पकड़ते आतम कातींग बन के जाते ठीक न जाते पाकस्तान में विजा लेके जाते और रुख जाते छुप जाते वो काफर को मार चाहते जिसने बेटी को अगवा किया था जिसने गुर्णानक देव जी महराज के ननकाना साब को मस्चिद इसका मकबरा जो भी बनना चाहिए ना गुराना माना को मेरे से गलश बद कह दिया हो तो मार के वही मर जाते अगर इतने आप बहादर से इतने करपाने चलाने का खंडे चला रहा था ना वहां पर लाल के नमे ऐसे चला रहा था अगर तुम्हारे में महिम्मत थीना इतनी तो जाता काबल में टिकट मेरे से ले जाता मैं भी तेरे साथ चले जाता भाईया इस काम में अगर मेरी जरूरत पड़े तो मैं चले जाओंगा भाईया मार के वहीं मर जाओंगा मेरे लिए इस से बड़ा इसके जाल करके अतंग वादियों ने हीड कर दिया में बच्चों के सब के स्व Aha बढ़ते आपकी दलेरी कहा थी वहाँ का Northٹ से आप अलुeder कई नेकाना साँ में तो एक insights हो गए काबल मैं एक और र ayahu से । नेरंदर मोदी जी ले के आई बेए उनको जल्दी बलाओ वहां खत्रा है मोदी लेके आते हैं और फिर किसान अंदोलन से नारे निकलते हैं कि जैसे इंद्रा को ठोकी ऐसे मोदी को ठोक देंगे तरंगे जंडे का अपमान करेंगे फलाना करेंगे यह वक्त गुजर गेए जहना बड़ा असान होता है इन्हीं लोगनों ते अंदोलन को तबाह किया जो अंदोलन का लीडर साराजूा उते हैं वो बहुत अच्यादमी उनका स्पीच मैंने सुना कुछ दिन पहले केते जी हमारे अंदोलन में को गलत लोग गुश चुके हैं लंगर में इस जगा पे गुश चुके हमें ध्यान रखने की एक जम्मेदार व्यक्ति ने बात तो की एक भी बढ़काऊ व्याशन राजु आना साब का मैंने नहीं सुन आपने राजनिती करते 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 ऐसी आग लगाई पंजाब भी बरबाद हो गया और हमें ता हमारे सब के लिए खत्रे की गंटी बजी रहती तुरासी के दंगे हो गए यह याद रखना अब नहीं कौन रख रहा हम केस लड़ेंगे हम केस क्योंकि सबासाल बाद चुनाओ आने वाला है पंजाब में हम केस लड़ेंगे हम किसानों के साथ हैं मैं किसानों के साथ तो मैं भी हूँ मेरी कोई वीडियो देख लिए मैंने किसान के खलाफ को बोला हो मैं तो अब निकला हूँ मेदाने जंग में जब मेरे तरंगे जंडे का आपमान हुआ भई यह अज भारत माता को हिंदुस्तान के लिए दी थी क्या कहते थे हिंदु की चादर हिंदुस्तान की चादर मैं तो उनके सूलों पर चलता हो अब मैं ख GOillon भाड़तान भूलो है तो अटल नोन अलग आगे इनके असूल अलग आगे नहीं बिटा साब जो खालेस्तानी विचार दा रहा है उसने कहीं न कहीं सिक्षों को बदनाम तो किया है कि जिस तरीके से उन्होंने नारे लगाए थे कि कस्मीर बनेगा पाकिस्तान पंजाब को बनाएंगे खालेस्तान इस तरह के एक एक रहेगा जो कहते हैं आपके पूरा हिंदुस्तान एक है उनकी जो विचारदारा कुछ लोग हो सकता है कि इस विचारदारा से ग्रस्त हो आज कही ना कहीं जो हिंदु वर्क जो यूवा है या फिर स्रद्धाब मानने वाले लोग है जो कहते हैं कि जो शिख थे उन्होंने आजादी में बढ़ चड़ के हिस्सा लिया था इसलिए वहां पर मत्था टेकने के लिए गुर्दवारे में भी पहुंचते हैं लोग इसलिए बात है जहां तक शिख समाज ने एक बहुत बड़े काम किये और हिंदुस्तान में सिख समाज को दिया भी बड़ा कुछ हिंदुस्तान के सबसे पहले डिफेंस मिनिस्टर दिये हिंदुस्तान इस भारत माता ने सरदार बलदेव संग जी सरदार स्वरन सिंग जी फॉरन मिनिस्टर एर मार्चल अर्जन सिंग जी जी दिए जिन्नोंने पाकिस्तान के चणे चबा दिये थे फिर हमें दिये जग जी सिंगरोडा जिन्होंने कहत्तर की जंग जीती एर मार्चल और आर्मी चीफ फिर हमें दिये दनुवा जी अगर सिखों पे हिंदुस्तान को विश्वाश ना होता तो उनको जिम्मेदारी देते जिन्होंने सरजीकल उप्रेशन करके इस सिखों की पगड़ी महराज की पगड़ी को उचा किया यह है सरदार पहली बार हुआ ऐसा कि बाला कोट में गुश करके पंदरा मिंट के अंदर ठोक करके वापस आगे पांसो के करीब अतंकवादी